सत्संग से सोधी आवे, नहीं जीव चौरासी में जावे। सत्संग से सोधी आवे, नहीं जीव चौरासी में जावे। अब मेटो द्वेष और राग, हो राग, या उम्र बतेरी जाली। अब मेटो द्वेष और राग, हो राग, या उम्र बतेरी जाली।
तो यहाँ जो दास आज आपको बताना चाह रहा है कि मनुष्य जीवन इतना कीमती है। जो प्रसंग चल रहा था कि ये ज्ञानी आत्मा है तो नेक उद्धार हैं। गीता अध्याय नंबर सात के श्लोक नंबर अठारह में कहा, ये ज्ञानी आत्मा सभी की सभी उद्धार हैं, लेकिन ये इनको तत्वदर्शी संत न मिलने से ये मेरे वाली अनुत्तम अश्रेष्ठ गति में ही स्थित रहे। अरे इन अज्ञानी अनुवादकर्ताओं ने, श्रीमद् भगवद गीता के अनुवादकर्ताओं ने अनुत्तम का अर्थ कर दिया अति उत्तम, सर्वश्रेष्ठ। अरे तेरा गजब है ये। बैड, अंग्रेजी के अंदर एक बैड शब्द है, बैड, और कहीं भी लिखा हो छोटा सा बालक भी बता देगा बैड माने बुरा, खराब, अश्रेष्ठ। और बैड का अर्थ कोई गुड कर देता, वेरी गुड कर देता है तो वो महामूर्ख व्यक्ति है। बैड शब्द कहीं पर भी लगा हो उसका अर्थ बैड ही होगा, बुरा ही होगा। तो पुण्यात्मा सौभाग्य आपका, दास को या बुद्धि दी उस परम पिता कबीर भगवान ने, और आपको ये तत्व ज्ञान प्राप्त हुआ। प्रसंग चल रहा है कि वो क्या बताना चाहता है गीता ज्ञानदाता। चार प्रकार के व्यक्ति मेरी भक्ति करते हैं, तीन तो रिजेक्ट कर दिए, जैसे अर्थार्थी, आर्त, जिज्ञासु और ज्ञानी को उत्तम मानना उसने कि वो मेरे, वो अच्छा है, मुझे प्रिय है, मैं उसको प्रिय हूँ। लेकिन वो भी मेरे वाली यानी ब्रह्म तक की साधना इस से मिलने वाली अनुत्तम गति अश्रेष्ठ स्थिति में ही स्थित है। अनुत्तम क्यों कहा इसने? अपनी, अपनी गति को भी अनुत्तम क्यों कहा? गीता अध्याय नंबर चार के श्लोक नंबर पाँच और नौ में, गीता अध्याय नंबर दो के श्लोक नंबर बारह में, गीता अध्याय नंबर दस के श्लोक नंबर दो में, ये गीता ज्ञानदाता स्वयं कहता है, अर्जुन तेरे और मेरे बहुत जन्म हो लिए, तू नहीं जानता मैं जानता हूँ। गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर तेरह में कहता है, अर्जुन ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म व्यवहारण माम अनुसमरण ये प्रियाति तजन देहम सयाति परमाम गति। मुझ ब्रह्म का केवल एक ओम मंत्र है, नथिंग एल्स। और इसकी साधना उच्चारण करके जाप करता हुआ जो अंतिम श्वास तक भी इसका जाप करता हुआ शरीर छोड़कर जाता है, ओम से मिलने वाली परम गति को प्राप्त होता है। ओम से मिलने वाली परम गति क्या है? ब्रह्मलोक प्राप्त होता है। यजुर्वेद अध्याय नंबर चालीस के मंत्र नंबर सत्रह में स्पष्ट कहा है वेद ज्ञानदाता ने कि वो परमात्मा तो प्रोक्ष है, ऊपर रहता है, गुप्त है, और मैं ब्रह्म हूँ, और मैं ऊपर दिव्य दिव्य लोक ब्रह्म, दिव्य आकाश रूपी ब्रह्मलोक में रहता हूँ। श्रीमद दे, श्री देवी भागवत के अंदर, श्री देवी पुराण में सातवें स्कंद में पाँच सौ बैसठ से पाँच सौ तिरसठ, पाँच सौ चौंसठ पृष्ठ तक ये स्पष्ट किया है। हिमालय को ज्ञान देते हुए श्री देवी जी कह रही है कि राजा हिमालय, उस परमात्मा के विषय में जानकारी बताती हूँ मैं। उसका ओम नाम है और उस ओम नाम को का जाप करके ब्रह्मलोक की प्राप्ति कर लेता है, ब्रह्म को प्राप्त होता है, और वो ब्रह्म ऊपर दिव्य आकाश रूपी ब्रह्मलोक में रहता वो ब्रह्म। और तुम्हारा कल्याण हो। ओम नाम का जाप करो, ब्रह्म पाने का उद्देश्य रखो, वो ब्रह्मलोक में रहता वो ब्रह्म। तो पुणात्मा ओम नाम के जाप से ब्रह्मलोक प्राप्ति होती है। श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर सोलह में कहा कि अर्जुन, ब्रह्मलोक में गए हुए प्राणी भी पुनरावर्ती में है। आठवें अध्याय के तेरहवें श्लोक में अपनी साधना का मंत्र बताते हैं कि इसके अतिरिक्त कोई मंत्र नहीं है, उसके अतिरिक्त कोई नाम जाप कराते हैं। कौन कौन से? ओम नमः शिवाय, ओम भगवते वासुदेव नमः आदि आदि, ये मंत्र नहीं है क्योंकि ये श्रीमद् भगवत गीता में नहीं लिखे हैं। आठवें अध्याय के पांच और सात में ये खुद कहता है कि अर्जुन मेरी भक्ति कर, मुझे ही प्राप्त होगा, लेकिन युद्ध करना पड़ेगा, यह शांति नहीं हो सकती। गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर एक में अर्जुन ने पूछा कि आप जी ने जो सातवें अध्याय के उनतीसवें श्लोक में बताया है कि तत्ब्रह्म को जान के और सारे अध्यात्म स्पिरिचुअल नॉलेज से, कंप्लीट स्पिरिचुअल नॉलेज, संपूर्ण अध्यात्म ज्ञान से परिचित और सभी कर्मों से परिचित प्राणी केवल जरा और मरण के इस संकट से छूटने का प्रयत्न करता है। जरा माने बुढ़ापा, बुढ़ापे का दुख, मरण माने मृत्यु का कहर, ये दोनों दुख यहाँ पर कंपलसरी। तो जिसको ये ज्ञान हो जाता है, जो तत्वदर्शी संत की शरण में चले जाते हैं, उनको संपूर्ण अध्यात्म ज्ञान प्राप्त हो जाता है। फिर वो केवल उस तत्ब्रह्म से परिचित हो जाते हैं, तत्ब्रह्म से और सारे अध्यात्म ज्ञान से, सब कर्मों से। जैसे कोई किसी से कोई धोखा करेगा तो उसका फल भोगना पड़ेगा, चोरी करेगा तो वो देना पड़ेगा, उसके गधा बन कर देना पड़ेगा। तो ये कर्मों से परिचित हो जाने के उपरांत प्राणी गलती नहीं करेगा, भूखा रह सकता है। तो फिर क्या बताया है कि अर्जुन ने पूछा आठवें अध्याय के प्रथम मंत्र में वे किम तत्ब्रह्म, वो तत्ब्रह्म क्या है। आठवें अध्याय के तीसरे श्लोक में गीता जी में गीता ज्ञानदाता कहता वो परम अक्षर ब्रह्म है, यानी गीता ज्ञानदाता से अन्य है। श्रीमद् भगवद गीता अध्याय नंबर एक से लेकर चार और सोलह और सत्रह में परमात्मा की परिभाषा कोड वर्डों में बहुत कुछ डिफाइन है, वर्णित है। उल्टा लटका हुआ संसार रूपी वृक्ष है, ऊपर को जड़ तो पूर्ण परमात्मा है, उसका तना अक्षर पुरुष है, उसमें से एक मोटी डार निकलती है, वो सरपुरुष जानो, और उसकी तीन शाखा हैं, वो रजगुण ब्रह्मा, सतगुण विष्णु, तमगुण शिव जी और पात रूप संसार। ये परमात्मा ने आके बताया कि अक्षर पुरुष एक पेड़ है, सरपुरुष वाकी डार और तीनों देवा शाखा है, ये पात रूप संसार। पंद्रहवें अध्याय के प्रथम मंत्र में तत्वदर्शी संत की पहचान भी बता दी है कि जो, जो संत इस उल्टे लटके हुए संसार रूपी वृक्ष के सभी विभाग बता देगा, तना कौन भगवान है, उसकी डार कौन है, शाखा कौन है, पत्ते क्या है, स वेदवित, वह वेद के तात्पर्य को जानने वाला तत्वदर्शी संत है। पंद्रहवें अध्याय के तीसरे श्लोक में कहा कि उसके पश्चात उस तत्वदर्शी संत की प्राप्ति के उपरांत इस अज्ञान रूप गुत्थी को उस तत्वज्ञान रूपी शस्त्र से काट के उसके पश्चात पंद्रहवें अध्याय के चौथे श्लोक में कहा कि उसके पश्चात परमेश्वर के उस परम पद की खोज करनी चाहिए, जहां जाने के बाद साधक फिर लौटकर कभी संसार में नहीं आता। और जिस परमेश्वर ने सब ब्रह्मांडों की रचना की है केवल उसी की भक्ति करनी चाहिए। गीता ज्ञानदाता स्वयं दृढ़ कर रहा है कि और किसी की भक्ति नहीं करना, मेरी भी मत करना। उसके पाने का मंत्र बता सत्रहवें अध्याय के तेईसवें श्लोक में गीता जी में ओम तत्सत इति निर्देश है ब्रह्मण त्रिवेद समर्थ ब्राह्मणा तेन वेदा च यगा च विहिता पुरा, कि उस सच्चिदानंद घन ब्रह्म की यानी परम अक्षर ब्रह्म के पाने के तीन मंत्र के जाप का निर्देश है। निर्देश mean final direction, nothing else.
अठारहवें अध्याय के बैसठवें श्लोक में कहा कि अर्जुन तू सर्वभाव से उस परमेश्वर की शरण में जा, उसकी कृपा से तू परम शांति को और सनातन परम धाम को प्राप्त होगा, शाश्वत स्थान को प्राप्त होगा, जहां जाने के बाद फिर कभी मृत्यु नहीं होती। श्रीमद् भगवद गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर पाँच और सात में तो अपनी साधना बताता है कि मेरी भक्ति कर मुझे प्राप्त होगा, युद्ध करना पड़ेगा और युद्ध करना है वह शांति नहीं। फिर गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर आठ नौ दस में स्पष्ट कर दिया है कि जो उसकी भक्ति करता है, उस परम अक्षर ब्रह्म की भक्ति करता है, तत्वदर्शी संत की शरण में जाकर उसको प्राप्त होता है। अंत समय में भक्ति के बल से, इस भक्ति की कमाई से, फिर अठारहवें अध्याय के छसठवें श्लोक में निर्णायक ज्ञान दे दिया है। उसमें कह दिया कि सर्वधर्मान परित्यज माम एकम शरणं व्रज अहम तवा सर्व पापे मोक्षामि मा शुच। गीता ज्ञानदाता कहता है कि यदि तूने उस परमेश्वर की शरण में जाना है, जहाँ जाने के बाद फिर लौट कर नहीं आना है, शाश्वत स्थान को प्राप्त करना है, तो मेरे सतर की जितनी पूजाएं हैं वो मुझे छोड़ दे। ओम नाम का जाप, ये पांचों यज्ञ हम इस काल के सतर की करते हैं ताकि इसका ऋण देकर इसके यहाँ का, क्योंकि हम इसके होटल में रह रहे हैं, इसका कर्जा हम, हम पर चढ़ रहा है। अब पहले हम क्या गलती करते रहे, ऋषि बनकर ओम नाम का जाप करते, यज्ञ करते कराते, हम ब्रह्मलोक में चले जाते। वहाँ इसका होटल है, वहाँ पच्चीस प्रतिशत चार्ज लेता हमारे से, सुविधा सारी दे देता, नाचने गाने सारे गंदे कर्म जो कहीं पृथ्वी पर ना उपलब्ध हो वहाँ होते हैं, और उसको ये स्वर्ग कहा करते, महास्वर्ग। हम अपनी पूंजी को वहाँ नाश करके और फिर पाप भी भोगते और फिर चौरासी लाख योनियों भोगते और यहीं धक्के खाते रहे। अब हम इस, इस पूंजी को नष्ट नहीं करेंगे, अपनी जो भक्ति करें हम इसको दे देंगे ब्रह्म को। इस श्वास के सतनाम में दो दो अक्षर का मंत्र है, एक ओम है, एक तत् और सार नाम के अंदर फिर ये तीनों इकट्ठे हो जाते हैं। तो हम जो ओम नाम के जाप की कमाई इसको दे देंगे, ये ब्रह्म की है। ये स्वयं भी कहता अठारहवें अध्याय के छसठवें श्लोक में, सर्वधर्मान परित्यज माम एकम शरणम व्रज, मेरे सतर के सभी पूजाएं जो मेरे सतर की भक्ति है वो, वो धन मुझे दे दे नू का नू, फिर मैं तुझे सब पापों से मुक्त कर दूंगा और फिर तू उसकी शरण में जा, मुझे कोई ऑब्जेक्शन नहीं। अब जैसे हमने किसी का कर्ज ले रखा हो और वो कहेगा भाई तुझे जब छोड़ूंगा तो मेरा कर्ज दे देगा, तो हम इसका कर्ज दे देंगे, छोड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा इसको। तो स्वयं भी अपना वायदा करता है। तो इसके सतर की जो भक्ति है, हम त्रिकुटी पर जाकर परमात्मा आपके साथ होगा इस दास के रूप में और आपके सारे अकाउंट कराएगा।
और वहां पर आपके एडवोकेट का काम करेगा परमात्मा इस दास के रूप में। और ये सारे मंत्र बोल बोल सुनाओगा वहां जाकर धर्मराज के दरबार में कि लो जी आपके विधान में है सर्वधर्मान परित्यज माम एकम शरणम व्रज, उसके सतर की ये पूंजी पकड़ो। फिर वो बोलते नहीं, उनको वो विवश होकर के वह पूंजी जमा कर, जमा करनी पड़ती है, क्योंकि लीगल एडवाइजर साथ होता है, वो होता है भगवान खुद ही, और उनको मालूम हो जाता है। तो इस प्रकार पुण्यात्माओं किसी भी ऑफिस में आप जाते हो और आपका एडवोकेट साथ हो तो वो आधे वैसे डिप्रेस हो जाते हैं कि जानकार आदमी है, वो अटपट करोगे तो तुम्हारी फिर बात बिगड़ जाएगी। तो इसलिए गुरु की आवश्यकता आपको अंतिम श्वास तक पड़ेगी। और गुरु पूरा हो, पूरा गुरु हो, उस परमात्मा से परिचित हो, उसका कृपा पात्र हो, तो वो दास है इस पृथ्वी पर आज के दिन। और ये अपना डगमग ना होना।